यहाँ पर हमारे पास दो सीट है, एक सीट का नाम है मेन डाटा और दूसरे के नाम है sheet number two. Main data sheet के अंदर हमारा वो डाटा होगा जिसको हम रखना चाहते हैं, जो हमारा बेस डाटा होगा या जो हमारा मेन डाटा होगा। अगर आप मेन डाटा की सैलरी अमाउंट की बात करें, टोटल सैलरी अमाउंट की बात करें, तो वो होगा आपका तीन लाख बासठ हजार पाँच सौ रुपये। यानी कि इन सभी को अगर आप ऐड कर देंगे, ये सभी अमाउंट को अगर आप ऐड करेंगे तो आपके पास जो आंसर आएगा वो आएगा तीन लाख बासठ हजार पाँच सौ रुपये। लेकिन हमने इस पूरे के पूरे डाटा को कॉपी किया है और हमने कॉपी करके सीट नंबर टू के अंदर इसको पेस्ट किया है। लेकिन हमने जब इसे पेस्ट किया तो यहां पर जो हमारा टोटल सैलरी अमाउंट था वो तीन लाख पचपन हजार हो गया, बल्कि हमारा मेन डाटा के अंदर जो सैलरी अमाउंट था वो तीन लाख बासठ हजार था। यानी कि हमने कहीं ना कहीं गलती कर दी। अब हमने क्या गलती की होगी वो आपको देखना है। या तो हमने सैलरीज को गलत एंटर किया होगा या फिर हमने ऐसे एम्प्लॉयज को ऐड कर दिया होगा जो मेन डाटा के अंदर नहीं थे। तो बस हमें वही फाइंड आउट करना है। बहुत सिंपल सा तरीका है, बस आपको ध्यान से देखना है। तो आज की इस video में मैं आपको इसी चीज का सॉल्यूशन बताऊंगा कि किस प्रकार से आप दोनों सीट के डाटा को मैच कर सकते हैं। Jai hind dosto, मेरा नाम है निर्भय और इस चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आज की video को हम जल्दी से शुरू करते हैं। अगर आप नए हैं तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर दीजिएगा। सीट नंबर टू के अंदर अब चलते हैं। तो हमारे यहाँ पर दो शर्तें हैं, या तो हमने सैलरी गलत लिखी होगी या फिर हमने ऐसे एम्प्लॉयज को ऐड कर दिया होगा जो कि आपके मेन डाटा के अंदर नहीं होंगे। तो उसको चेक करने के लिए आपको vlookup फंक्शन का इस्तेमाल करना होगा। आई होप आपको vlookup फंक्शन के बारे में पता होगा। अगर आपको vlookup फंक्शन के बारे में नहीं पता तो एकदम डिटेल में मैंने video बनाई हुई है, तो आपको लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। फिलहाल मैं सपोज करके चल रहा हूं कि आपको vlookup आता होगा। तो सीट नंबर टू के अंदर आपको vlookup का इस्तेमाल करना है। तो vlookup का इस्तेमाल करने के लिए इक्वल लगाकर आपको vlookup लिखना है। यहां पर चार आर्ग्यूमेंट होते हैं। पहला आर्ग्यूमेंट, आप क्या वैल्यू को सर्च करने वाले हैं। तो हमारा यहां पर उद्देश्य ये है कि हम सीट नंबर टू के अंदर ऐसे एम्प्लॉयज को देखें जो कि सीट नंबर टू के अंदर तो हैं लेकिन मेन डाटा के अंदर नहीं है। तो हम देखना क्या चाहते हैं, एम्प्लॉय का नाम। तो सिंपल सी बात है, आपको एम्प्लॉय के नाम वाले फील्ड पर क्लिक कर देना है, देन आपको कॉमा लगाना है। दूसरा आर्ग्यूमेंट आपका टेबल एरे, यानी कि कहां पर आप वैल्यू को देखना चाहते हैं। तो हम चाहते हैं सीट नंबर टू में जो एम्प्लॉय नेम है वो चेक किए जाए मेन डाटा के एम्प्लॉय नेम से, क्या वहां पर भी वो है या नहीं है। तो उसके लिए हमें मेन डाटा वाली सीट पर जाना होगा। यहां पर जाने के बाद हमें एम्प्लॉय नेम वाले कॉलम को सिलेक्ट कर देना होगा। इसके बाद आपको फॉर्मूला बार पर ही काम करना है। फॉर्मूला बार पर जाने के बाद आपको कॉमा लगाना है। तीसरा जो आर्ग्यूमेंट है वो है कॉलम इंडेक्स नंबर, और यहां पर आपने सिर्फ और सिर्फ सिंगल कॉलम को ही सिलेक्ट किया है तो इसलिए कॉलम इंडेक्स नंबर वन ही होगा। रेंज लुकअप में ट्रू या फॉल्स हो सकता है, तो हम एग्जैक्ट मैच करना चाहते हैं तो यहां पर आप फॉल्स लिख सकते हैं या फिर आप जीरो भी लिख सकते हैं, दोनों का मतलब एक ही होगा। ब्रैकेट को क्लोज कर दीजिए और एंटर हिट कर दीजिए। जैसे ही आपने एंटर हिट किया तो यहां पर सीट नंबर टू सिलेक्टेड है। इसका मतलब यह है कि आस्था पुरी नाम का जो एम्प्लॉय है वो आपका सीट नंबर टू के अंदर भी है, साथ में वो मेन डाटा यानी कि इस वाली सीट के अंदर भी है।
तो बस आपको यही चेक करना है कि कौन सा एम्प्लॉय नहीं है मेन डाटा के अंदर। इस पूरे फॉर्मूला को आप यहां तक स्क्रॉल डाउन कर दीजिए, यहां तक ड्रैग कर दीजिए। यहां पर आपको सभी नाम देखने को मिलेंगे। जो नाम आपको यहां पर देखने को मिल रहा है इसका मतलब यह है कि वो नाम आपके मेन डाटा के अंदर भी है। लेकिन जहां पर आपको ये एन ए देखने को मिल रहा है, ये एरर देखने को मिल रही है, इसका मतलब ये है कि ये डाटा आपका मेन डाटा के अंदर नहीं है। अगर आप चेक करेंगे तो यहाँ पर एम्प्लॉय का नाम है शिवम गुप्ता और सैलरी है उसकी दस हजार पाँच सौ रुपये। अगर आप मेन डाटा में जाएंगे सीरियल नंबर फाइव पर तो यहाँ पर इरम रस्तोगी है और सैलरी उसकी चौदह हजार पाँच सौ रुपये है। यानी कि ये एम्प्लॉय हमारे यहाँ पर एक्स्ट्रा या फिर गलत ऐड हो गया। ऐसे हमारे पास बहुत सारे एम्प्लॉयज हो सकते हैं, बहुत सारा डाटा भी आपका गलत हो सकता है। तो यहाँ पर इसको फिल्टर करना होगा। सीट नंबर टू में आपको फिल्टर अप्लाई करना है। उसके लिए आप पूरे डाटा को सिलेक्ट कर दीजिए, कंट्रोल ए से फिल्टर पर जाइए, यहाँ पर आपको फिल्टर का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको इस वाले कॉलम पर जाना है जिसको आप फिल्टर करने वाले हैं। सिलेक्ट ऑल को डिसलेक्ट करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर आपको एरर को सिलेक्ट कर देना है यानी कि एन ए को, और ओके हिट कर देना है। यहाँ पर आपको तीन ऐसे रिकॉर्ड देखने को मिलेंगे जो कि आपके सीट नंबर टू के अंदर तो हैं लेकिन मेन डाटा के अंदर नहीं है। तो सिंपल सी बात है, ये गलत है तो इसको आप डिलीट कर दीजिए। तो आपको ये तीनों सिलेक्ट करने हैं, कंट्रोल के साथ माइनस को दबा देना है और आपको ये एंटर हिट करके डिलीट कर देना है। इसके बाद आप फिल्टर को हटा सकते हैं, यहाँ पर क्लिक कीजिए, सिलेक्ट ऑल कीजिए और ओके कर दीजिए। ये काम करने के बाद अगर आप सीट नंबर टू में अमाउंट को चेक करेंगे, टोटल सैलरी अमाउंट, तो वो होगा आपका तीन लाख चौबीस हजार। और अगर आप मेन डाटा में चेक करेंगे तो यहाँ पर टोटल सैलरी अमाउंट आपका अभी भी तीन लाख बासठ हजार रुपए है। इसका मतलब ये है कि अभी भी कुछ गलती है, और वो गलती ये है कि कुछ ऐसे एम्प्लॉयज हैं जो कि मेन डाटा के अंदर तो हैं लेकिन अभी भी वो सीट नंबर टू के अंदर नहीं है। तो आपको ये चेक करना है कि मेन डाटा सीट के अंदर ऐसे कौन से एम्प्लॉयज हैं जो कि आपके सीट नंबर टू के अंदर नहीं है। सिंपल सी बात है, इस बार आपको मेन डाटा के अंदर vlookup को लगाना होगा। इक्वल लगाइए, vlookup लिखिए, ब्रैकेट को ऑन कीजिए। क्या वैल्यू सर्च करना चाहते हैं? आप चाहते हैं एम्प्लॉय के नाम को ढूंढना, तो आप इस वाले फील्ड पर क्लिक कर दीजिए, देन आप कॉमा लगा दीजिए, टेबल एरे कहां पर देखना चाहते हैं, आप इस वैल्यू को मैच करना चाहते हैं सीट नंबर टू के एम्प्लॉय नेम वाले कॉलम के साथ, तो सीट नंबर टू पर जाकर एम्प्लॉय नेम वाले कॉलम को आप सिलेक्ट कर दीजिए। इसके बाद सभी काम आपका फॉर्मूला बार पर होगा। देन आपको कॉमा लगाना है, कॉलम इंडेक्स नंबर एक ही है, वन लिख देना है, एग्जैक्ट मैच के लिए जीरो लगा देना है, ब्रैकेट को क्लोज कर देना है और एंटर हिट करना है। मेन डाटा सीट के अंदर आपका आस्था पूरी यहां पर देखने को मिल गया। इसका मतलब यह है कि आस्था पूरी आपका सीट नंबर टू के अंदर भी है। अब आपको सिंपली करना क्या है कि इस पूरे के पूरे फॉर्मूला को नीचे तक अप्लाई कर देना है ड्रैग करके यहां तक। यहां पर भी आपको एन ए एन ए देखने को मिलेगा। ये देखिए, ये देखिए, इसका मतलब ये है ये वो डाटा है जो आपका मेन डाटा के अंदर तो है लेकिन सीट नंबर टू के अंदर नहीं है। तो सिंपल आपको करना क्या है, इन पर भी आपको फिल्टर अप्लाई करना है। फिल्टर पर जाइए, यहां पर आपको करना क्या है, कॉलम पर जाइए, सिलेक्ट ऑल को डिसलेक्ट कीजिए, एन ए को सिलेक्ट कीजिए, ओके हिट कर दीजिए। यहां पर ये वो तीन डाटा है जो आपका मेन डाटा सीट के अंदर तो है लेकिन सीट नंबर टू के अंदर नहीं है।
सिंपल सी बात है, आपको इनको कॉपी करना होगा। कॉपी कर दीजिए। कॉपी करने के बाद आपको सीट नंबर टू के अंदर इनको पेस्ट करना है, तो आप सीट नंबर टू के अंदर जाइए। तो यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आपको तीन नई रो को इंसर्ट करना है। तो उसके लिए आप कोई भी तीन रोज को सिलेक्ट कर दीजिए, राइट क्लिक कीजिए, इंसर्ट पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपके तीन ब्लैंक रोज इंसर्ट हो जाएंगी। इसके बाद मेन डाटा में जो आपने डाटा कॉपी किया था, यहाँ तक आपका डाटा था, कंट्रोल सी से आप कॉपी कर सकते हैं, उसको आपको सीट नंबर टू के अंदर जाकर पेस्ट कर देना है। सीरियल नंबर आपके गलत हो गए हैं तो उसको सही करने का तरीका आपको पता है, वन और टू को सिलेक्ट कीजिए और नीचे ड्रैग कर दीजिए। मेन डाटा में जो टोटल सैलरी अमाउंट था वो था आपका तीन लाख बासठ हजार पाँच सौ रुपये और अभी सीट नंबर टू के अंदर भी आपका टोटल सैलरी अमाउंट तीन लाख बासठ हजार पाँच सौ रुपये ही है। इसका मतलब आपने सब कुछ मैच कर दिया, अभी आपका डाटा दोनों में सेम है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, बहुत कुछ आपके डाउट क्लियर हुए होंगे या कोई सॉल्यूशन आपको मिल गया होगा। तो इसी बात के लिए आप एक लाइक कर दीजिए और कोई डाउट रह भी जाता है या कोई सजेशन है आप चाहते हैं मैं उसके ऊपर वीडियोस बनाऊं तो कमेंट कर दीजिएगा और ऐसी ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, Jai hind.